I'm jay bhatt and you're watching SG Trader. दोस्तों आज गैप अप के बाद काफ़ी अच्छा सा शॉर्ट कवरिंग आया nifty एंड banknifty दोनों में। nifty में कुछ 2.5% का ओपन इंटरेस्ट माइनस था। पीसीआर बोथ एक के आसपास है और banknifty में आज 9% के आसपास वहाँ पे एक ओपन इंटरेस्ट भी यहाँ पे कम हुआ है, यानी कि आज का जो मूव था वो totally depends on short covering था दोस्तों। वो हम बात चार्ट में देखेंगे बाद में कि वो कब होता है और वो कैसे ऊपर की साइड आता है। जो आज भी मैंने सुबह एक्सपेक्ट नहीं किया था, मैंने दोनों ग्रुप में भी मैसेज भी किया था कि 50 डेज़ मूविंग एवरेज जो था वो 36,155 था, वहाँ से एक बार रिट्रेस भी हुआ nifty. हालांकि एक सुबह जो था कि 100 के आसपास से वापस आएगा 17,000, वो आ चुका था, पर वापस सेकंड टाइम जब हम मैंने मैसेज दिया था शॉर्ट का तब 25 या 30 पॉइंट का एसएल हुआ था। तो जो मैं हाँ, क्योंकि मार्केट कंटिन्यू फॉल हो रहा था और आज एक गैप अप हुआ था, तो हो सकता था कि आज वापस उसी लेवल पे आता या तो साइडवेज होने का हायर चांस था। <clears throat> पर जिस हिसाब से शॉर्ट कवरिंग हुआ है काफ़ी अच्छा सा मूव दोनों में देखा गया है। कल rbipolicy है दोस्तों, तो हो सके तो 10 बजे तक आप कुछ ट्रेड मत लेना। और पिछली दो एक्स rbipolicy में वो एक नोटिस किया है कि पहले क्या होता था कि कोई भी डायरेक्शन में अगर ओपन होता है, एग्जाम्पल कल अगर ओपन होता है, जो अभी एस जी एक्स nifty देखा था 17,273, तो पहले क्या होता था कि अगर हम 73 के आसपास अगर सेल करते थे, यानी कि 17,300, तो 10 बजे जब पॉलिसी आती है उस टाइम पे प्रीमियम एकदम से कम होने लगता है, यानी कि जिन्होंने बेचा है वो उनको एटलीस्ट 20 पॉइंट के आसपास प्रीमियम जो डीके मिल जाता था। तो वो उस दौरान मार्केट के ऑलमोस्ट जीरो के आसपास आ, आ जाता था। पर पिछले दो टाइम ऐसा नहीं हुआ था, प्रीमियम भी कम नहीं हुआ था और मार्केट जिस दिशा में था वहीं पे था, और दोनों साल दोनों साइड एक मूवमेंट दिया था। तो कल कॉशियसली आप ट्रेड करना दोस्तों, अगर आप सेफ ट्रेडर हो तो अवॉइड करना। 10 बजे के बाद देखना कौन सा लेवल ब्रेक होता है, उस हिसाब से ट्रेड करना। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ subscribe ज़रूर कर देना, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। अभी डाउ जोन्स यहाँ पे 425 पॉइंट अप है, नस्दाक 345 पॉइंट अप है। कल IT अच्छा एक बाउंस मिल सकता है जैसे आज nifty banknifty में हुआ है। S G X Nifty 63 points up, bond yield 1.45 आ चुका है and dollar index still above 96, crude Seventy four point eighty seven, वो भी बढ़ा है दो percent. And U S D I N R जो मेरा टारगेट था उसी के आसपास आ रहा है। मेरा जो टारगेट था सेवेंटी फाइव पॉइंट एटी, तो अभी सेवेंटी फाइव फोर टू के आसपास आ चुका है। हाई देखते हैं तो क्या है आज का high seventy five point forty nine, okay, still away from thirty point. ये मेरा जो है टारगेट इसी के आसपास यहाँ पे जिनका स्टॉप लॉस है वो हिट करने आ सकता है। तो अब बात कर लेते हैं ऑप्शन चेन में क्या हो रहा है दोस्तों। तो ऑप्शन चेन अगर हम देखते हैं यहाँ पे तो आप देख सकते हो कंटिन्यू यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग है, ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे आप देख सकते हो। जो लास्ट टाइम मैंने आपको एक बार नोटिस करके बताया था कि मार्केट ऊपर जा रहा था पर कॉल राइटर एग्जिट नहीं हो रहे थे और पुट राइटर एग्जिट यहाँ पे हो रहे थे। आज क्या है, आज परफेक्ट दिख रहा है आपको कि मार्केट ऊपर गया, पुट ऐड हुआ है, शॉर्ट हुआ, कॉल राइटर एग्जिट हुआ है। तो इस हिसाब से अगर आप देखते हो तो पुट में यहाँ पे अभी सेवनटीन थाउजेंड एक अच्छा सा सपोर्ट हमारे लिए है। टोटल ओ आई ओ यहाँ पे है fifty two lakh, highest O I chain twenty five lakhs, half of the premium which is increase today only. Seventeen thousand two hundred at the money currently. Premium अगर देखते हो तो hundred and eighty seven, round off one hundred and ninety point which is seventeen thousand आ रहा है नीचे की, वो आ, हमें प्रीमियम में भी दिखता है कि सेवनटीन थाउजेंड सपोर्ट है। ऊपर में अगर देखते हैं हम कॉल की साइड, तो कॉल के साइड है हाईएस्ट जो ओपन इंटरेस्ट वो है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। उसके पहले एक छोटा रेजिस्टेंस है सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी, जो एक पैरेलल ट्रेंड लाइन हमारा चल रहा है वहाँ पे एक रिजेक्शन आता है। <coughs> और all the way call writing जो हुआ था वहाँ पे एग्जिट दिखा गया है। हाईएस्ट जो एग्जिट मिला है वो सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड है, क्योंकि सेवनटीन ज़ीरो सेवन ज़ीरो के ऊपर वहाँ पे शॉर्ट कवरिंग आया था जो ट्रिगर हुआ स्टॉप लॉस सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का। अभी के लिए अगर मार्केट कल ऊपर ओपन होता है तो सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का जो कॉल राइटर है उनका स्टॉप लॉस हिट हो सकता है if you continue open above seventeen thousand three hundred. कल rbipolicy है तो हमें थोड़ा वेट करके ट्रेड करना पड़ेगा, पर कल एक अच्छा सा ट्रेड भी मिल सकता है कि फर्दर हम जो डब्ल्यू पैटर्न है वो कंटिन्यू कर सकते हैं। तो कल के लिए अगर आपको ध्यान रखना है जो पोजीशन, तो एट द मनी का ही ध्यान रखना दोस्तों। कॉल की साइड जो अभी फोर्टी सिक्स लाख है, इसमें से अगर फर्दर रिड्यूस होता है and on the other side seventeen thousand three hundred जो अभी थर्टी सेवन लाख है, यहाँ पे हो जाता है फोर्टी फाइव, यहाँ पे हो जाता है thirty eight, that means you can go for long. Second bank nifty हम देख लेते हैं। आज भी एफ आई आई दोस्तों सेल किया है, ऑलमोस्ट सेम है F I I and D I I, जितना एफ आई ने सेल किया उतना बाई किया है डी आई आई ने। ओके, यहाँ पे Okay, now bank nifty 36,600 एक अच्छी जगह पे क्लोज हुआ है। इसका जो रेजिस्टेंस था जिसके ऊपर हमने banknifty मैंने लॉन्ग करने को बोला था 685 के ऊपर, तो उसके बाद एक अच्छा सा मूव भी मिला था जो 800 के आसपास गया था। तो अभी के हिसाब से अगर आप देखते हो कॉल की side short covering, long buildup, short buildup, long unwind, यानी कि इस लेवल पे 37,000 पे जिन्होंने लॉन्ग किया था उन्होंने एग्जिट किया है और बाकी हर जगह एक पुट का शॉर्ट बिल्डअप हुआ है। 36,000 will be a support for us for this expiry. Total OI eighteen lakh ninety two thousand and total OI change the highest at 36,500। ये हमारा एक सपोर्ट, रिसेंट सपोर्ट का काम करेगा। तो कल आपको मॉनिटर करना है 36,500 पुट की side. On the other side you can see all the way open, जो ओपन इंटरेस्ट यहाँ से माइनस हो रहा है, that means this call writer हुआ exiting once the market going up, which is shows as short covering. OI highest OI 37,000, जहाँ पे चेंज कहाँ पे हुआ है हाईएस्ट 37,200, यानी कि यहाँ पे इस जगह पे लॉन्ग बिल्डअप हुआ है दोस्तों। आज ही मैं मेरे एक दोस्त से बात कर रहा था कि अगर कल मार्केट खुलने के बाद rbipolicy के बाद 15 मिनट भी टिक गया 37,800 के ऊपर, तो एक सेकंड हाफ या तो उसी आफ्टरनून के टाइम पे एक हायर चांस है कि एक छोटा सा शूटअप मिल सकता है, या तो एक अच्छा सा शॉर्ट कवरिंग जो आपको 37,200 लेके जा सकता है। जो अभी मुझे थोड़ा ये मेरा जो व्यू था वो कंफर्म भी हो रहा है जब मैं ये डेटा देख रहा हूँ। तो कल मैं एक छोटा सा रिस्क लूँगा अगर 37,800 के ऊपर टिका तो। अब हम देख लेते हैं चार्ट पे कल कैसे ट्रेड करना है। तो हम पहले स्टॉक देख लेते हैं। तो aurobindopharma, अगर दोस्तों अगर आपको याद है तो मैंने 2 दिन पहले भी आप लोगों को ये बोला था कि इसको आप ध्यान में रखना। तो अगर यहाँ पे देखते हो जो पैरेलल लाइन है, आज भी मैंने एक स्टॉक दिया था, अगर आपको याद है तो आप ग्रुप में जाके देख लेना, वहाँ पे एक अच्छा सा ब्रेकआउट मिला था। ज़्यादातर क्या होता है पैरेलल लाइन अगर ये आपका पैटर्न डाउन वर्ड में बनता है, जैसे कि यहाँ पे है लोअर हाई बनता है, हायर चांस उसका रहता है ऊपर की साइड ब्रेकआउट। दूसरा क्या होता है कि अगर आपका जो पैरेलल लाइन है ऐसे बनता है तो उसका हायर चांस होगा कि ब्रेकडाउन होगा दोस्तों। जो मैंने अभी रिसेंटली लास्ट वीकेंड में भी आप लोगों के साथ शेयर किया था फोटो, उस हिसाब से प्रैक्टिस करना दोस्तों और चार्ट में देखना, और प्रैक्टिस के बाद जब आपको कॉन्फिडेंस हो आप ट्रेड कर सकते हो। कल इसको लॉन्ग करना, six six hundred and seventy eight के ऊपर इसमें आपको सिक्स टू ट्वेल्व पॉइंट का टारगेट मिल सकता है। axisbank कंसोलिडेशन के बाद में डब्ल्यू पैटर्न बनाया है। यहाँ पे R S I sorry M F I over bought oversold से नाउ इस कंफर्ट जोन में आ चुका है। तो यहाँ पे जो डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है वो 700 तक पॉसिबल है, ये जा सकता है। कल इसको लॉन्ग करने का है, जब 690 के ऊपर सस्टेन करे तो आप उसको ट्रेड करके जा सकते हो। icicibank एक और स्टॉक है, इसने भी क्या किया, ये एक पैरेलल नहीं इसका चल रहा था, तो इसने अभी तो यहाँ पे सपोर्ट लिया लिया है। जब तक इसके ब्रेक नहीं करता हम शॉर्ट नहीं करेंगे। इसको भी अगर ये जो पैरेलल लाइन मैंने जो अभी समझाया ऊपर की साइड जा रहा है तो ब्रेकडाउन नीचे होने का चांस है। अभी के हिसाब से इसने क्या किया, सपोर्ट ले लिया है। कंसोलिडेशन कितने दिन, चार पाँच दिन किया है। आज एक ब्रेकआउट आया विथ वॉल्यूम। सो हमें क्या करना है, हमें विद दी मार्केट ट्रेंड के साथ चलना है। ये अगर आप देखते हो यहाँ पे एक स्क्वायर अगर बनाते हो ये लेवल के आसपास, तो ये इसका हायर एंड है। कल अगर इसके ऊपर टिक गया 741 के ऊपर तो आप इसको 746, 751 तक जाता हुआ देखोगे। और पोजिशनल में ये वापस ये जो सेंटर लाइन आ रही है वो करीबन 800 के आसपास है। तो एटलीस्ट यहाँ पे 780, 790 तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओके, अब हम intraday कल अगर rbipolicy में कैसे ट्रेड करना है nifty banknifty दोनों में देख लेते हैं। तो nifty में हमारा जो आ, इसमें हाँ जो रीडिंग था कि अगर वो गैप अप खोल गया, सॉरी साइडवेज, और फिर इसी रेंज में रहता है तो एक अच्छा सा कंसोलिडेट हो सकता है। बट इसने ओपन किया हमारी रेंज के ऊपर तो इसको अभी डिलीट कर देंगे। और शॉर्ट कवरिंग कब आता है दोस्तों कि मार्केट ये कंटिन्यू फॉल होता है, यानी हर दिन गिर रहा है मार्केट। तो जब हर दिन गिरने के बाद मार्केट एक दिन ऊपर खुल जाता है तो क्या होता है कि हर एक लेवल पे यहाँ पे फ्रेश शॉर्ट बनना चालू होते हैं। तो यहाँ पे भी शॉर्ट बनते हैं, यहाँ पे भी शॉर्ट बनते हैं, यहाँ पे भी शॉर्ट बनने लगते हैं और मार्केट क्या कर रहा है कि हर एक का स्टॉप लॉस लेते जा रहा है। तो उस हिसाब से क्या होता है कि ये आपको एक लर्निंग हो जाएगा इन फ्यूचर। अगर कभी भी मार्केट गिरते हुए आ रहा है और गैप अप होता है, और गैप अप भी छोटा नहीं था दोस्तों, ये गैप अप यस्टरडे हमने जो क्लोज किया था 16,909 एंड आज हम ओपन कहाँ पे हुए 17,047, ऑलमोस्ट लाइक 150 पॉइंट्स भी ओपन गैप अप। तो एक अच्छा सा यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग होगा क्योंकि 150 पॉइंट का स्टॉप लॉस कोई लगाता नहीं, वो फिर वेट करेंगे 100 पॉइंट का। यहाँ से फिर जो स्टार्ट होता है शॉर्ट कवरिंग ये आपको ऊपर ले जाता है। ओके, अब बात कर लेते हैं कल की। तो कल अगर मार्केट जब खुलता है तो अभी शॉर्ट में हम अभी नहीं रहेंगे, हमारा शॉर्ट नीचे 17,070 के नीचे ही रहेगा, तब तक हम शॉर्ट नहीं करेंगे।
तो कल अगर मार्केट समझो कि यहाँ पे इसी लेवल के आसपास खुला है, इसी लेवल के आसपास खुलता है और अगर यहाँ पे rbipolicy के बाद में जब ये लेवल ब्रेक होने लगता है, हमें लॉन्ग में बैठना है दोस्तों, इस लॉन्ग में यहाँ पे बैठना है। अगर आप थोड़े एग्रेसिव ट्रेडर हो तो जैसे ही ये 180 के आसपास से ऊपर चलने, आ, अभी क्लोज 180 हुआ है सॉरी, तो 200 के ऊपर निकलता है तो हम लॉन्ग में बैठ सकते हैं। एक छोटा सा डीप आ जाता है तो आइडियल रहेगा seven zero to one hundred, seventeen thousand to one hundred, ये एक हमारे लिए जोन रहेगा जहाँ से हम बाय करके जा सकते हैं। अगर कोई छोटा सा भी डीप आया तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ, तो ये लेवल रहेगा ये वाला। इस लेवल में कभी भी यहाँ पे आता है छोटा सा डीप तो हमें बाय करना है कॉल या तो फ्यूचर, जो भी आपको बाय करना है। यहाँ पे आके कॉल लेना है, फिर हमारा टारगेट ऊपर की साइड एटलीस्ट यहाँ पे अगर आता है हंड्रेड के आसपास तो हमारा रिस्क रहेगा थर्टी पॉइंट्स। पहला टारगेट हमारा रहेगा यहाँ पे 160, 170, उसके बाद में हमारा 200 और उसके ऊपर गया तो फिर हमारा यहाँ पे 270, 280 टारगेट आएगा। और अगर मार्केट ने अच्छा शॉर्ट कवरिंग आया तो 350 जो यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन आ रही है वहाँ तक आ सकता है। तो कल आपको कॉल दो ही दो तरीके से मिलेगा, एक तो गैप या तीसरा एक है कि गैप अप ओपन होता है, यानी कि हम ओपन ही यहाँ पे होते हैं 280, फिर छोटा अगर डीप आता है 230 240 के आसपास तो भी हम बाय करके जा सकते हैं। तो ये तीन सिनारियो हो गए दोस्तों, उस हिसाब से आपको कल ट्रेड मिलेगा। हो सके तो rbipolicy तक वेट करना, उस दौरान कोई भी डीप आता है तो ग्रैब कर लेना, थर्टी पॉइंट रिस्क ले लेना, आपको प्रॉफिट मिलेगा। वन इस टू टू आपका टारगेट रहना चाहिए, उसके ऊपर मिला तो जो भी भगवान दे वो ले लेना है। banknifty, banknifty में similar we are expecting here sideways to downward, पर वो खुला ऊपर हमारा जो ये ट्रेंड लाइन था तो ये एक इनवैलिड हो जाता है हमारा स्टडी। सिमिलर nifty बैंक, ये भी यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हुआ है। अच्छा शॉर्ट कवरिंग आपको कब मिला? जब ये लेवल के ऊपर यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट हुआ। कल आपको क्या करना है, यहाँ पे भी ये लेवल ध्यान में रखना है, यहाँ पे ये लेवल वाला जो करीबन आ रहा है 400, तो इसमें जो सपोर्ट बनेगा ना वो बनेगा करीबन 340 तक। आज जहाँ से ब्रेकआउट हुआ है कल हमारा ये एक सपोर्ट बनेगा, ये आ गया यहाँ पे। ओके, ड्यूरिंग द डे यहाँ पे कोई भी डीप आपको मिल रहा है दोस्तों बाय करना, स्टॉप लॉस 80 पॉइंट के आसपास, टारगेट आपका वन इस टू टू रहना चाहिए। तो अगर कल यहाँ पे भी सिमिलर गैप अप खुल गया मानो, गैप अप खुल गया इस लेवल के आसपास जहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस है। एक छोटा सा डीप आता है, कहीं पे भी 680 के आसपास मिलता है, बाय कर लेना। दो, ये फर्स्ट सिनारियो। सेकंड सिनारियो इसी लेवल के पे खुलता है, मार्केट नीचे जाता है, इस लेवल पे भी बाय करने का। दोनों में स्टॉप लॉस छोटा रखना। अभी जो इस हिसाब से ट्रेंड ऊपर जाए, यहाँ पे क्या हो रहा था, हर बार रेजिस्टेंस ले रहा था, ये फोर्थ टाइम है। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया तो हायर चांस है कि ये जो मैं अभी बात कर रहा था आप लोगों को 37,200 जो ये लेवल आ रहा है वहाँ तक जा सकता है। तो एक अच्छा सा शॉर्ट कवरिंग आएगा। थर्सडे की बजाय आपको एक कल एक हीरो जीरो में यहाँ पे बेस्ट कॉल मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा और rbipolicy के बाद आपको एक अच्छा सा ट्रेड भी मिल सकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो मैं आशा करता हूँ आप लाइक करोगे और कमेंट भी ज़रूर करोगे और हो सके तो दोस्तों आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.